हाई एनर्जी, सिर्फ हाई फैसिलिटीज़ नहीं, हाई वाइब्रेशन, हाई एनर्जी। हर घर में सुबह का एक घंटा सात्विक होना चाहिए। सुबह एक घंटा अपने लिए रखें। आज इस विद्यालय में हम क्या करते हैं, लाखों परिवार हैं, घर में रहते हैं, काम कर रहे हैं, परिवार को संभाल रहे हैं, बिजनेस भी कर रहे हैं। सुबह का एक घंटा सेंटर पर आते हैं, ऐसे जैसे आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। आप जहाँ जहाँ रहते हैं आपके नज़दीक सेंटर है, तो आप जहाँ भी रहते हैं आपके विद इन थ्री किलोमीटर्स एक सेंटर होगा, और आप किसी भी दिन उस सेंटर पर जाके देख लीजिएगा, सुबह सेवन टू एट सब लोग आते हैं, एट ओ क्लॉक वहीं से भाग जाते हैं अपने जॉब पर, स्कूल भेजना है, बच्चे भी आते हैं, स्कूल बैग लेकर आते हैं, वहीं से भागते हैं फटाफट अपने स्कूल। लेकिन सुबह का एक घंटा ज्ञान गया अंदर, सोचने का तरीका बदला, परमात्मा से कनेक्शन जोड़ा, मेडिटेशन किया, वन आवर बाकी तेईस घंटे की क्वालिटी को सेट कर देता है। क्या अब जीवन में कोई भी बात आए, आज सारा दिन हमने सुबह सुबह ट्रेनिंग कर ली कि कैसे सोचना है, कैसे बोलना है, कैसे व्यवहार करना है। यहाँ का रिमोट कंट्रोल परिस्थिति के पास नहीं, यहाँ की चॉइस अपनी, क्योंकि सुबह का एक घंटा क्या किया, खुद को चार्ज किया। अब समय नहीं रहा कि खुद को चार्ज करे बिना हम संयम से चल पाएंगे, क्योंकि अगर खुद को न करा तो आसपास के भी जो डिस्चार्ज बैटरी है ना, उनके संग में रह के डिस्चार्ज हो जाएंगे। सारा दिन हम ऑफिस में बैठे हैं, एक ऑफिस में पांच लोग बैठते हैं, दस बैठते हैं, पचास बैठते हैं, हर एक की भी तो एक एनर्जी है, हर एक की एनर्जी है। हमें उनके बीच आठ दस घंटा बैठना है। अगर आपकी बैटरी फिफ्टी पर भी हो यहाँ, लेकिन आपके आसपास की बैटरी ट्वेंटी थर्टी पे चल रही हो, हो ही जाएगा ऑटोमेटिकली, कुछ नहीं करना पड़ता उसके लिए, क्योंकि डिस्चार्ज एनर्जीज के संग में बैठे हुए हैं। अब यही इसका ऑपोजिट करो कि आप रोज सुबह अपने आप को चार्ज करके उस ऑफिस में जाओ, तो फिर आपके जाने से आपके आसपास जो लोग बैठे हैं उनकी एनर्जी भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो जो खुद को चार्ज करता है, एनर्जाइज करता है, उसका घर एनर्जाइज्ड हो जाता है। सुबह सुबह आप घर में बैठ के मेडिटेशन करो, आपका घर का वातावरण बदल जाएगा। घर का शुद्धिकरण तो रोज़ करना पड़ता है, क्योंकि इन्फेक्शंस तो बहुत सारी आ रही हैं घर के अंदर सारा दिन। सुबह उठ के पंद्रह मिनट घर में मेडिटेशन करो, घर का वातावरण चेंज हो जाएगा।
थोड़े दिन पहले एक रिसर्च आई आरएमएल हॉस्पिटल से। आरएमएल हॉस्पिटल ने हंड्रेड पेशेंट्स लिए जिनको ब्रेन इंजरी हुई थी। स्ट्रोक हुआ, ब्रेन इंजरी हुई। उन्होंने दो ग्रुप्स में डिवाइड किया, फिफ्टी फिफ्टी। फिफ्टी पेशेंट्स के लिए वहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर एक संस्कृत विद्यालय में कुछ बच्चों ने उनके लिए पाठ किया, मृत्युंजय जाप किया। फिफ्टीन किलोमीटर्स दूर पच्चीस पेशेंट के लिए, पचास पेशेंट्स के लिए। पेशेंट ने खुद नहीं किया, पेशेंट ने खुद नहीं किया, किसी और ने उनके लिए किया। एंड उनके पास अब वो मेडिकली अवेलेबल है कि दोनों ग्रुप्स के response to treatment, response to treatment जिनके लिए वो नहीं किया जा रहा था और जिनके लिए वो किया जा रहा था, response to treatment medically recorded है। और ये हम सबके अनुभव है, हम सबको पता है कि हमारी एनर्जीज असर करती हैं। सिर्फ चाहिए क्या, हमें उस एनर्जी को थोड़ा ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। जब इतनी दूर असर पड़ सकता है तो हमारे घर में असर पड़ेगा नहीं पड़ेगा? हमारे परिवार पे असर पड़ेगा नहीं पड़ेगा? बच्चे को परेशान देखकर परेशान नहीं होना है, अपनी एनर्जी से बच्चे को क्या कर देना है, स्ट्रांग बनाना है। बच्चे को परेशान देखकर अगर पेरेंट भी परेशान हो गया तो बच्चे को स्ट्रांग कौन बनाएगा? कौन बनाएगा? उनकी एनर्जी को कंज्यूम नहीं करना है, अपनी एनर्जी उनको देनी है। वो कब होगा? अगर सारा दिन वैसे किया होगा, सारा दिन ऐसा किया होगा। तो सुबह का एक घंटा बहुत ज़रूरी है। आज आप एक दिन निकाल के यहाँ आए हैं। अब जब आज शाम को आप वापस यहाँ से जाएंगे, अपने नज़दीक के सेंटर का एड्रेस ज़रूर लेकर जाना। हर सेंटर पर बहनें हैं जो मेडिटेशन सिखाती हैं, seven days one hour daily, and वो वन टू वन होता है, तो जो जाए उसको जो टाइम सूट करे, जो दिन सूट करे, वो बहनें सिखाएंगे। Seven days one hour daily, कोई भी दिन कोई भी टाइम। खुद जाएं, परिवार को लेकर जाएं। तो वो फिर आपके करने के तरीके में कुछ चेंज लाना है। हाँ तो नहीं, उधर की बातें नहीं करनी चाहिए, घर पे जो बातें कर रहे हो उसकी क्वालिटी को चेंज करना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, ये होता है जब हम नए-नए जाते हैं, अब कोई भी कहीं जाएगा, आप एक हॉलिडे पे जाके आ जाओ, आप आने के बाद कहाँ की बातें करोगे, वहीं की करोगे। इसी तरह जब हम नया-नए सेंटर पे जाते हैं तो हमें सडनली बहुत चेंज दिखाई देता है, क्योंकि नया-नया होता है ना, धीरे-धीरे एक चेंज ग्रेजुअल होता है, लेकिन शुरू में चेंज इंस्टेंट होता है। जैसे ये टेबल मैली है, एक चेंज तो ऐसे ही आ जाएगा कि इस पे एक कपड़ा मारा तो इतनी सारी मैल तो ऐसे ही निकल जाएगी, फिर बाद में छोटे-छोटे छोटे-छोटे दाग तो धीरे-धीरे निकल। तो जब वो इतनी पहली बारी में मैल निकलती है, जैसे उन्होंने बोला मेरी ये आदत छूट गई, मेरी ये छूट गई, हमें सडनली लगता है कि हमें क्या मिल गया है, तो हम उसके बारे में ही बात करते जाते हैं। अब वो घर वालों को समझ में नहीं आएगा, अरे वो क्या, उनको डर लगने लग जाता है कि कहीं ये वहीं तो ना चले जाएं, इतना सारा कुछ बोल रहे हैं वहाँ के बारे में, अच्छा अच्छा। अब उनको ये नहीं पता कि सेंटर उनको लेने वाला तो नहीं है, लेकिन सुनी सुनाई बातें, इधर उधर की बातों से हम डर जाते हैं। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें अपने अंदर का चेंज दिखाना है। हमारे चे हाँ जी, वो बहुत हैप्पी है ना, पता है, वो हैप्पी तो होना ही है। कौन हैप्पी नहीं होगा, कौन हैप्पी नहीं होगा? अगर उसको अपने फैमिली मेम्बर के अंदर इतनी आदतें बदली हुई दिखें तो कौन हैप्पी नहीं होगा? लेकिन हैप्पी के साथ साथ डर लग जाता है कई बार। हाँ, हम घर वालों को लेके नहीं जाते कभी, हम इतना चेंज अपने अंदर लाते हैं, घर वाले अपने आप आएंगे, किसी को कभी फोर्स नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारी वाइब्रेशन ऐसी होंगी कि जब उनको ज़रूरत पड़ेगी अपने आप आएंगे। सामने वाले को ज़रूरत लगनी चाहिए, लेकिन आपकी वाइब्रेशन जब उन पर रोज़ पड़ती है तो उनको दिखता है कि इनके अंदर कोई चेंज आया है, ये शक्ति मुझे भी चाहिए, चाहिए, अपने आप आएंगे। लेकिन ये सर्टन है कि जब घर में एक चेंज होता है, जब एक चेंज होता है, उसका असर घर पर सब पर पड़ता है। दैट इज़ तो सर्टन। कोई एक डिस्टर्ब भी होता है तो भी तो सब पर असर पड़ता है। इसी तरह जब एक स्ट्रांग होगा तो उसका असर भी सब पर पड़ेगा। इसीलिए वेट नहीं करना चाहिए सब चलेंगे तब हम जाएंगे, नहीं, हम एक जाएगा और एक ये एक घंटे का इन्वेस्टमेंट डालेगा जिसका बेनिफिट पूरे परिवार को पड़ेगा। और ये नहीं कहना कि मेरे पास, इस लाइन को भी आज छोड़ के जाना, हमारे पास बहुत टाइम है, हमारे को अपनी जीवन प्रायोरिटाइज कर लेनी है, अच्छे से प्रायोरिटाइज करनी है कि मुझे हाई एनर्जी देनी है अपनी फैमिली मेम्बर को, फिर कंफर्ट्स देने हैं, हेल्थ देनी है, रिश्ते देने हैं। प्रायोरिटी क्लियर हुई तो लाइफ बहुत सॉर्टेड हो जाती है। हम आज की जीवन देख रहे हैं, आप अपने बच्चों की जीवन आज से दस साल के बाद की दुनिया में देखिएगा, आप अपने बच्चों की जीवन आज से बीस साल के बाद की दुनिया में देखिएगा। बीस साल के बाद दुनिया और कंफर्टेबल हो गई होगी, लेकिन जिन्होंने ध्यान नहीं रखा होगा वो इमोशनली और वीक हो गए होंगे। सो मेडिटेशन अब चॉइस नहीं रही है, मेडिटेशन अब नेसेसिटी है।